दिली अंस्यार का मौसम आज से करवट ले सकता है मौसम विभाग का पुर्वानुमान है कि अगले तीन दिनों तक बारिश सुख सकती है इसे तापमान में कमी आ सकती है हलकी सर्दी की दस तक महसूस होगी विभाग ने शनिवार को कुछ जगों पर हलकी बारिश की संभावना के साथ रभिवार और सोमवार के लिए यलो अलार्ट चाल किया है मौसम विभाग के मताबिक शुक्रवार को अधिकतन तापमान सामाने से दो अधीक 34.9 वर नियूंतम तापमान सामाने से एक कम 18.9 वर रात में हलकी थंड़क महसूद की गए 24 गंटी में हवा में नमीकास्तर 36 से लेकर 81 फीजदी तक दर्च किया गया मौसम विभाग का पुरवानुमान है कि अगले 24 गंटी में अधिकतन तापमान 24 वर नियूंतम तापमान 20 डिगरी सेलसर्स दर्च किया जा सकता है सुबा के समय मौसम साफ रहेगा और दो फैर तक दुजगों पर हलकी बारिश तर्च की जा सकती है इससे वातावरण में ठंड़क बढ़ेगी इसके अगले दो दिनों के लिए यलो अलर्ट ज्वारी किया गया है जिससे बारिशोने पर तापमान में और कमी होगी विभाग का अनुमान है कि सब्ताग के अंतक नियूंतम तापमान 18 डिगरी सेलसर्स तक पहुँचेगा बदलते मौसम के साथ दिल्ली की हवा लगतार बिगर रही है शुकरवार को दिल्ली का वायू गुर्वत्ता सुचकांग खराप श्रणी के बहुत नवस्दिक दर्च किया गया अगले 24 गंटे में इसके खराप श्रणी में पहुचने की समभावना है वही अंसियार के अन्य शेहरों के हवा खराप श्रणी में रही सीपी सीवी के मुताबिक शिक्रवार को दिल्ली का उस्तन वायू गुर्वत्ता सुचकांग के 188 बे रहा इसके लावा फरिदबाद का 211, गाज़बाद का 235, गुर्टे नोड़ा का 241, गुरुग्राम के 195 और नोड़ा का 192 एक यूवाई रहा इलागा तार तीन दिन है जब एंसियार के शेहरों की हवा खराप श्रणी में मनी हुई है सफर इंडिया के मुताबिक पश्यमी दिशा से आने वाली धूल भरी हवाओ की कारण पायु गुर्वत्ता बिगड़ रही है इसमें मौजूद पी-म-10 की मात्रा अधिक दर्ज की जा रही है बीते 24 घंटे में हवा में पी-म-2.5 कास्तर 81 मैक्रोग्राम प्रतिघन में दर्ज किया गया व्यूर रिपोर्ट नवदे टाइम नहीं करिए